नमस्कार आप सबी दर्शुकों को आप देख रहे हैं चुनाम आज तक इस वक मैं आपके साथ आशुतोर चदरवेदी ये तो मेरी बात हो गई और चार और तस्बीर चार और विंडो दिख रहे हैं हमारे सारे सायोगी देशबर के अलग-अलग हिसों से दिख रहे हैं चंड चुनाम आज तक बर आशीष, रोईत, पंकरच और सातियन ये कारिक्रम हम शुरू कर रहे हैं ये आज का ये पहला एपिसोड है और हमारा मकसद ही है कि अप देश में चुनाम होना है जो भी हर राजे से बड़ी ख़वर होगी एक वीकली एक प्रोग्राम हम करेंगे अपन बीजेपी के रत को रोकना है नरेंदर महुदी को रोकना है उनके अभ्यान को रोकना है तो इंडिया गडबंदन अलाइनस को रहता है लेकिन हर जगर से अलग-अलग ख़वरे आ रही हैं शुरूआज सबसे पहले हम पंकच के साथ कर लेते हैं पंकच अभी हमारी थोड़ वो क्या अंदरूनी सुत्र आपको बता रहे हैं अभी क्या हलचल है इसको लेकर देखी लगतार हम आमाद्वी पार्टी निताओं के संपर्क में हैं और जो जानकारी आज दोपहर में चुनाव आस्तव को मिली वो यह बताती है कि आज शाम को किसी भी वक्त कॉंग्रेस और कर सकते हैं मकसद होगा अइलान करना लेकिन अभी दोनों जो पक्ष हैं उनके बीच बातचीत हो रही है कि इतना आसान नहीं है प्रस कॉंफरेंस करना दिल्ली में ऐसी जगे ढूंड़ना जहां पर संयुक्त प्रस कॉंफरेंस हो चुके कौन से निता करेंगे निताओं के क्या होंगे समय क्या होगा उस सवय पर निताओं की उपलब्दता होगी या नहीं होगी इसे लेकर फिलहाल मंधन जारी है लेकिन जो एहम जानकारी है दिल्ली यानि देश की राज़धानी में साथ लोगसभाद सीटें हैं और इसमें से चार लोगसभाद सीटों पर के अलावा जो एक और अन्य सीट है वह भी यहां पर कॉंग्रेस को मिली है तो हम आपको यह भी बता दें कि इस पूरे समीकरण के बीच में सिर्फ दिल्ली ही डील का हिस्सा नहीं रहा है गोवा गुजुरात और उसके अलावा हर्याना और चंडिगर को भी इसमें शामिल क किया गया है जाहर है कि आम आदमी पार्टी लगातार यह कोशिश कर रही थी कि तेजी से चर्चा हो जल से जल इसकी घोशना हो जाए और आज भी जो हमारी पार्टी के निताओं से बात चूट थी वह बड़े आश्वस थे कि अब किसी भी तरह का पींच नहीं फसा हुआ ह और जल्द ही हम इसी घोशना एक साथ मिलकर कर देंगे पीच की जो आप बात कर रहे थे वह पीच दरसल एक था घुचरात की भरुष सीट को लेकर जहां पर एहमद पटेल की परिवार से सीब देने की बात हो रही थी क्योंकि वहां पर आमादी पार्टी पहले ही अपना उ कि वारी घोशित की थी तो यह अपील की थी कॉंग्रेस से कि उन्हें ही घडबंधन का उम्मीदवार घोशित कर दिया जाए वहीं डिली में आपको कल तक हम जो जानकारी दे रहे थे कि जो चांदी चौक लोकसभा सीट है और उसके अलावा जो इस दिली की सीट है इस दिल फाइलन होले के बाद अब इंतजार किया जा रहा है कि प्रेस कॉंफेंस को क्या रूप दिया जाए जिस जगहे पर और कितने बज़े ये प्रेस कॉंफेंस की जाए तो हम जो जानकारी मिली कि आज शाम तक घोशना हो जाएगी चाहे वो कॉंग्रस की तरफ से हो या आशिष शिवास तो बताएंगे जी आशिष देखिया असर तो यह अलाइंस जो है समाजवादी पार्टी और कॉंग्रस का तो हो जया है और साफ तोर से यह कई दिनों से पेज़ पता हुआ था कि आके कुपनी सीटों पर कॉंग्रस लड़ेगी कि कॉंग्रस में पहले 22 सी तो उसके बाद प्रताफ बढ़ का कैंडिडेट उताब रहे थे यानिके लाइंस तो पुरी बात बनी ही लेपा रहे थे अब पाइनली जब बात बनी है तो साफ तोर से 17 सीटों पर जिस तरीके से कॉंग्रस में अब लड़ने की कवाईश चरूपी है और उसमें से महत्व पूर सीटे जो थी वो उन्हेने बताया चाहे हो बनारण की सीटों इताब की सीट है या इसके इलावा अब यो चैस सकते हैं बारावग्य की सीटे वो एसी सीटे हैं जहां पर यह अपने बड़े अटेट उतारना चाहते है जैसे कि प्रदेश अध्ट उनके बनारण से पास इसके परसेटी में उसके एंटी जहें हो अपने भिता पाईगी यहीं सवाल गढ़ा होता है तकि रास्तिय लोगजल के जाने से समाजवादी पाइटी के बहुत बढ़ा लॉट हुआ है तो रास्तिय लोगजल परदेस्टा एक मजबी सिस्तम माना जाता था और वो आप कही ना कहीं तो अब पच्छी उप्षर्वदेश की जिम्मेदारी समाजवादी पाइटी की है और अगर इंडिया अपनी पार यही से आप पूरी करिएगा दर्शुकों को अपडेट करिएगा शैद पंकच को प्रेस कॉंफेंस करने जाना है तो आखरी सवाल इन से ले लेते हैं जी पंकच अगर कुछ इस बारे में जानकारी मिल रही हो तो अपडेट करते हुए तब आप चलेगे दरसल क्योंकि पार्टी निताओं से संपर्थ भी करना है और मैं एक अपडेट दिना चाहूँगा जो बात आपने कही कि अभी प्रेस कॉंफेंस का समय होना है तो यह जान तो कोई ऐसी जगे यहां सक्तियुक तो रूप से प्रेस कॉंफेंस की जा सकी और सबकी उस पर नजर है इसलिए हम पार्टी निताओं से भी संपर्ख कर रहे हैं अपकर आपकी आवाज चले गई शायद म्यूट बटन दबा है जी माप कीजेगा तो हम पार्टी निताओं स कौन से निता होंगे इसे लेकर फिलहाल मंधन चल रहा जैसे पॉप-प हो आपके मुबाइल में मैसेज आए गिरे कि अप प्रेस कांफरेंस कोई जानकारी मिलने वाली है तो आप लीट कर दीजेगा और अगर समय हो तो जुड़े रहेगा आशी जल्दी से आप अपनी बा इसलिए आखर में जी आशीश बात पूरी करें जी इसलिए बता रहा था आपको की साफ और से बीएस्टी के होले से कैसे को अब काफी बिटेटियों के बिलेशन होने वाली है अला कि बीजेटी की साले अभी जो एलाइन से समाज़ादी पार्टी और कॉंग्रेस का बहुत मजबूट इसलिए नहीं है जैसा उसको माना जाता है लेकिन अब ये डिबंच करना होगा कि लोगतमा सुनाओ में समाज़ादी पार्टी पार्टी से किस्क्रिये गल है और इसके अपने MPs को जिता पाते हुए जहां पर वो पहले स्कारे हुए और कॉंग्रेस जहां पर इ पार्टी के अमेटी वे इस बार राउंड गांजी भी लहीं है और राइवरी वे वे तो इसलिए बड़ा चैलेंग है इस अलाइस के सामने कि कैसे बीजेटी का मुकाबना इल्जे अलाइस इस लोगता पर आशिश बट सारी चीज़े आप भी देख रहे होंगे और बहुत और जो वीडोस से बीज़े वह लिखते भी रहते हैं और सोशल मेडिया पर ये भी एक ट्रेंड चला की सोनिया गांजी और गांजी पर राईसबाद चली गहीं यह भी खाप्र चल रही है जिए खापरी चल रही है इस बात को बिलकुल इस बात को ब्सक्तार कि पर इस तो इस वज़े से इस पूरी गई ये पूरी बीजेटी के सभी जो लेता है वो कह रहे हैं और इस बात का फ्रेम भी कर रहा है कि सोनिया गांदी घर के मारे उस्तर प्रदेश के अब चली जैसे कि कॉंग्रेस के राहूल गांदी वाइनाट चले गया तो वैसे ही सोनिया परिवार से आएगा कोई या कोई और किसी से चहरा लिया जाए जी आशिश जुड़े रहे हैं जल्दी जल्दी सभी हमारे जो सयोगी है थोड़ा ज्यादा इंतसार कर रहें इसलिए अब उनका इंतसार तुरंट खत्म कर दिया जाए रोए मुझे अब ये समझाए कि के रूप से जुड़े हुएं और मजबूत कंदे से कंदा मिलाकर यानि एक दूसरे के पूरत एक दूसरे के सहीयोगी और इंडिया गटबंधन इसी उमीद में है कि ये लोग साथ रहेंगे तो नरेंद्र मोधी को रोक लिया जाएगा क्या आपको लगता ऐसा संभाव है दूसरी चीज कि दोनों अगर एक साथ बिहार में आते हैं तो कितना चैलेंज कितनी चुनावती दे पाएंगे नरेंद्र मोधी को बीजपी को एंडिये को आशुदोर सबसे पहले ये समझ देजे इंडिया गटबंधन नाम की चीज अब बिहार में नहीं बची है पिछले 30 सालों से आरजेडी और कॉंग्रेस अलाइंस में है बिहार में कोई नई चीज नहीं है यह पिछले 30 साल से ही अलाइंस में चल रहे हैं जब भी चुनाव आरजेडी की कारण ही कि कह सकते हैं कि कॉंग्रेस की हाल इतना इतना हालत खराब हो गई है कि एक दाम बिल्कुल लगफ़क समापसी हो गई है तो कॉंग्रेस और आरजेडी का ये जो अलाइंस है ये कोई नया नहीं है 30 सालों से बिहार में चलते आ रहा है हां नितीश कुम इसके सूत्रधार थे और व्यापक एक बड़ा गटबंधन बनता तो इसे हम इंडिया कितना असर पड़ेगा नितीश के नहीं होने से इस गटबंधन बार्ति जंता पाटी को कितना फायदा होगा इस 2019 कहीं अगर चुनाव नतीजे को देख लिए तो नितीश और बीजेपी साथ लड़े और बात में मांजी चिराग पास्वांदी तो चालिस पे सुन तालिस सीटे जीती तो भाई जो अब साम्दे दिख रहा है वो हम इसी के अधार पर कह रहे हैं कि नितीश काना कहीं न कही ही बीजेपी के लिए एक बहुत बड़ा एक मौरल बूस्टर है क्योंकि देखी जो हमें जानकारी मिली कि जो सूत्र बताते हैं कि बीजेपी को भी शायद लग रहा था कि अगर वो अकेले चुनाव लरेंगे तो शायद पंद्रह पीस से जादा सीटे शायद ना जीत बीजेपी के साद भी बार कुछ नहीं देख रहा है बार बार कहता हूं मचली की आन्ख की तरह जैसे अरजुन को सिर्फ लोगसभा चुनाव लिए तो ये कहीं निटीश को भी लगा उनको भी लगा है उनको भी लगा होगी शायद ओगी अभी देश में इसा नहीं है खाथ कर तीन विधान सभा चुनाव एंपी राजस्थान जा उच्छतिजगर में जो नतीजे आए उसके बाद विटीश को भी शार हसास हुआ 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 कि मोधी लेहर अभी समाप नहीं हुआ है तो अगर वो मोधी के साथ चुनाव लेंगे बीजेपी के समझ रहे होंगे ने कि आर्जेटी के साथ रहने से अच्छा है कि उनकी संख्या आर्जेटी की संख्या कम होगी उसके पारण कहीं है एक ही फायदा होता हुआ दिख रहा कि कॉंग्रस पहले कम सीटों को लेकर मशक्कत करती थी कि मुझे एतनी सीटे मिल जाए संतुस्थी ह हो जाएगी अब शायद नितीश कुमार नहीं रहेंगे तो जादा सीटे तो मिल जाएगे लेकिन इंपोर्टेंट यह सीटे मिलना प्रत्याशी उतारना नहीं कितने सीटों पर आप विजय ही आप अपने उमिद्वार को खराते हैं यह मौटपूर्ण है तो उसका इंपर् करना आपको लग रहा है कि फिलाल आरजेडी और कॉंग्रस के मतलब कह लेते हैं यहां बुटे की बात है क्योंकि राजनितिक एक तरफ उत पर भी आएंगे मंदिर और जादिकत समीकरण पर लेकिन यह जो बैलेंस करने की कोशिश होगी कैसे होगी क्योंकि अपर एंड तो कि हो सकता निटीश का जाने का कॉंग्रेस की को और ज्यादा सीटे मिल जाए तो यह कता ही नहीं होने जा रहा है लालू ने कभी कॉंग्रेस को बढ़ने ही नहीं दिया पिछले तीस सालों में और इसलिए उसकी हालत है कि मतलब एक तरीके से समाप्त होती चली गई होती चल कॉंग्रेस को पंद्र सीटें मिल जाएगी मैं कही रहा हूं ऐसंभव इसा ही होने वाला है हां कुछ सीटें हो सकता है एक दो सीटें ज्यादा मिल चैश साल मिल सकता है लेकिन लालू ये नहीं चाहेंग एक को घैक ओर जाए आ कि रहा जाए अबस्यादा एंगना पड़े लालू कोई पता है कि 70 में 19 सीटें जीती हैं कॉंग्रेस तो अगर यहां पर 15-20 सीटें लोग सभा में दे देंगे तो एक दो भी जीत पाएंगे कि नहीं वो बड़ा सवाल है लालू जानते हैं इसलिए कभी कॉंग्रेस को इतनी जादा सीटें नहीं देंगे लालू यह अशुतोस चंडीगड में है और जब चुनाव आ गए है तो चुनाओं की बात हम कर रहे हैं पंजाब को समझना है सवाल तो सुनीजे मांता हूं इंतिसार करवाया लेकिन खुलके बैटिंग करते हैं आप सवाल करिए लेकिन सवाल आपका कुछ भी हो पंजाब की राजनीती के बारे में बात करेंगे जवाब यह की आना है आप सवाल करिए मैंने इसलिए पुछा कि चंडीगर्मिया आप दो-दो राजधानियों बैठे हैं अच्छा तो किसांड आंदोलन को लेकर अभी क्या है उसके बाद से हम एक और एहम चीज आप से जोड़ेंगे तो कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी आज मौजूद है बनारस में संत्र जहनती है और वहां पर उन्होंने संभूदित किया अब पंजाब में देश में वैसे संत्र अविदास के बहुत करोड़ों फॉल्वर्स हैं उनके अनुयाई हैं लेकिन पंजाब अग्रणी घर उसमें होता है और पंजाब की बहुत सारे लोग वहां पर पहुंचे हुए अब पंजाब से ही किसाद आंदोलन कर रहे हैं यह कहीं न कहीं बहुत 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 संदेश भी था तो किसाद आंदोलन से जोड़ते हुए इन दोनों जो एक प्रोटेस्ट और प्रदान मंत्री नरेंद्र पूदी की मौजोगी और वहां पर जाना प्रतिमा का अनवरन क करना किस तरह से आप पॉलिटिकल एक मैसेज के तॉर पर देखते हैं जरा दर्शे को बढ़िए अज तो अंक गनित के हिसाब से आपको देखो अगर यहां से दो नंबर जा रहे हैं तो आपको दो नंबर की भरपाई करनी है किसान आंदोलन है और कोई भी आंदोलन होता है सता पक्ष के खिलाफ ही होता है हमेशा और किर्शी आंदोलन पंजाब में अगर चल रहा है लंबे समय से तो पंजाब का जोग्रफिकल कंडीशन आप देखें तो किसान बहुत बड़ी तादाफ में है तो जाहिर सी बात है यहां पर एक बड़ा समूदाए भारतिय जंता पार्टी से नाराज है इसमें किसी तरह की कोई दोराय नहीं है लेकिन रवीदासी समाज की बात करें तो किसान समूदाए के बाद रवीदासी समाज तीसरे चौटे नंबर की पॉपुलिशन है पंजाब के अंदर तो अब आपको भरपाई कहीं ना कहीं से करनी होगी और वही प्रधानमंत्री मोधी कर रहे हैं कि आप इधर से निशाना ना साधे उधर से साधे लेकिन जब चुनाव में उतरना है तो चुनाव में जन समर्थन तो आपको चाहिए ही और जब आपको यह अंदेशा और अंदाजा हो गया है कि किसान समूदाए आप से नाराज है जाहे आप उनकी मांगे मान लें ना मानें वो एक अलग चीज है आंदोलन फेल होता है पास होता है वापिस चला जाता है तीनों ही सूरत में कहीं ना कहीं किसानों की नाराजगी इस सरकार के साथ बनी हुई है वह बहुत जल्द खतम नहीं होगी और क्योंकि अब चुनाव बिल्कुल पास है समय बिल्कुल काम है तो ये प्रोटेस्ट आने वाले चुनाव में एक कहीं ना कहीं किसी ना किसी बड़े फैक्टर के रूप में हमेशा देखा जाएगा ये तो थी आंदोलन की बात आप दूसरा सवाल पूचिए जी और ये आंदोलन जो है क्या आपको लगता है कि इसमें सिर्फ किसानों की मांग के अलावा थोड़ा और भी पॉलेटिकल मोटीव भी है क्योंकि ये क्या लंबा खिच सकता है क्योंकि सरकार भी बातचीत तो कर रही है और MSP से लेका हर मामलते में सकरात्मक बातचीत तो इक शब्द होता है यानि कि जब चुनाव आते हैं तो हर तरह का संगठन सरकार के ऊपर प्रेशर बनाने का काम करता है कि उनकी सारी मांगे पूरी हो जाए लेकिन सारी मांग कभी किसी की पूरी नहीं हो सकती और चुँक्त चुनावा का समय है तो राजनीत हो नहीं है पंजाब का ये आंदोलन कहीं ना कहीं सत्ताधारी पक्ष के लिए कहीं ना कहीं एक घाटे का सोदा है लेकिन अगर आप इसको दूसरे रूप में देखें तो पंजाब में भारतिया जनता पार्टी के लिए खोने के लिए बहुत कुछ नहीं है अगर वो कोशिश करें पा सकते थे क्योंकि भारती जनता पार्टी की अगर आप बात करें तो पंजाब में 13 में से जो कितनी सीटे हैं वो सब जानते हैं और जो सीटे हैं वहां पर सनी देवल गुर्दासपूर से हैं तो उनका खिलाप एक एंटी एंकंबेंसी ऐसी बनी होगी और भारती जनता पार्टी को भी लगता है कि जो नुकसान होना था वो कहीं ना कहीं हो चुका है भरपाई की कोशिश जब कपड़ा फट जाता है तो उसको रफ्यू करते हैं पेच लगाते तो पेच वर कब शुरू हो गया है रवी दासरी समूदाय है और अन्या और समूदाय है हो सकता है किसी ना किसी तरीके से उनको भी रिजाने की कोशिश पंजाब में की जाएगी ठीक है सवाल आशिश से फिर उसके पास रोई से अगला सवाल आशिश पीएम वहां पर मौझूद 14,000 क्रोड़ रुपे के लागर से विकास पर्योजनाएं हैं वराशी की काशी वासियों के लिए उत्तर पुदिश के दुगों के लिए समर्पित किया उधाटन शिलनेस किया और कई कारकों में उन्हों ने शिर्कत की शुना से ठीक पहले काशी के सांसत वहां पर पहुंचते हैं तो यह कितना बड़ा मैसेज और लोगों को कितना करती है और य पहुंचे हैं तब कहीं यहजनाओ का लोका पड़ गया तो काशी में यानि बनारस कि उनका कॉंस्टिटी गी है जो इनकी जहां से वो लड़ते आए हैं तो पृधान मंतरी मोजी उनकी शांसद है उनके लेता है उनके पृधान मंतरी है और काशी की जल्दा तो यह साफ त लड़ाया था लेकिन इन योजिनाओं से पूरे उस्ता पुलिस के बहुत ज्यादा फरक पढ़ने वाला है वजह साथ है कि कि अचार संगिता लगने से पहले अगर आप शिलान्याद कर रहे हैं और कई तरीपी योजिनाओं को मानारस से हम सीजा पुरवांचल को साथ लेते ह पर कहीं ना कहीं बहुत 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 इंटाक्ट पढ़ने वाला है कि अचिए अचिक्टि लोग उनके वन टूवन करें और इसका फाइदा बहुत ज़्यादा मिलने वाला है और यही वजह रहीगी बैक तुबैक अधि आपने जिखा होगा कि लखनाओं में भी उन्वे इसके पहले आयोध्या का और इधर ही बनारस का यानि कि पड़े बड़े इवेंट है उतर प्रदेश में वो लगातार प्रदेश में वो लगातार है और लोगारपन कर रहा है तो लोगों के मैसे स्टाफ जा रहा है वेपक्स से धूर धूर तक नहीं दिख रहा है रिप्रक्स की पई लेता नहीं पहुँच पा रहे है ऐसी चगों पर जहां उन्हें होना कि ये किसी मुर्दे को वो इतना नहीं उठा पा रहे है जिस मुर्दे को उठा कर उन्हें वीजेटी को ताउंटर करना चाहिए तो ऐसे में अगर आप खुद आपके देश का जो कहते हैं वो इसलिए और जगें मौचूद है और उस्तर प्रदेश में विसे की लोगस्णा सब्सक्राइब यहां पर शीटे जीट कर लोगस्णा में जाए तो ऐसे में सीटों के लिए टार्स ओंग जो लग्से हैं मुर्दीदा वो जब उस्तर प्रदेश के लिए प्र सब्सक्राइब जीट कर लोगस्णा में जाए तो ऐसे में सीटों के लिए टाव पुरिवांचल हो उन सबी जगें प्रदानवन के लिए लोगों से कनेक्ट हो रहे हैं और यह मान के चलते हैं कि लोगस्णा में बढ़ी सीट दर्स करने से उनका उक्रसित रहना बहुत अब बिहार को जोड़े हुए थोड़ा इसको नैशनल परस्पेक्टिव के हिसाब से आप इसको समझाएगा कि एक तरह से चुनांदी के गड़बंदन तब होता है जब हमें लगता है कि हमारी जो ताकत है अगर हमने अलाइंस किया तो हम दोनों मिल जाएंगे तो ताकत हम हमारी और बढ़ जाएगे और जब किसी का टार्गेट ही है कि इनको रोकना है यानि बीजेपी को रोकना है नरेंदर मोधी को रोकना है एंडीय को रोकना है तो हम सारे मिल जाते अब यह जो चुनाव है इस बार और बनाम बीजेपी और बनाम नरेंदर मोधी आप मुझे यह समझाइए जनता को यह समझाइए कि यह कितनी बड़ी ताकत है भारती जनता पार्टी के लिए कि बीजेपी अपने ही पीच पर सब को लाकर खड़ी कर दे रही हाने कि हर चुनावी भाशन में यह होगा कि मोधी को रोकने के लिए आप देख पाने की फुटा विपक्ष तो यह किस तरह से आप इस चुनाव को देखिये बनाम और ओधा कि जर्स अद्वांतेज या खिर आड्वांतेज़ यह एंट्रवांतेज इ他說 देखिए आसुतोष जो मुझे समझ में आता है वो यह है कि यह जो दो हदार चौबीस का चुनाव होने वाला है जो सारे शेत्रिय दल एक साथ आने की कोशिश कर रहे हैं कुछ आ गए हैं कॉंग्रिस के साथ में तो मुझे लगता है कि यहां सबसे बड़ी कोशिश उनको है जो छेत्रिय दल की में बात कर रहा हूं अपने वो लोग अस्तित्यू की लडाई लग रहे हैं क्योंकि जो मैं समझ पा रहा हूं जो देखकर हालात को शाथ सबको यह हैसास हो रहा है कि दो हज़ार चॉबीस का डील है वो डंग डील है तो कम से कम अपने शेत्र में हम रेलिवन्ट बने रहें ऐसा नहों कि हम आप रसंगी को जाए अपने ही इस तरीके से कहीं हमें रौन न डाले कि हम अपने ही शेत्र में जो हैं कहीं के ना रहें और इसी लिए आप अकिलेश यानदव को देखिए लोग सबसे उन्होंने की कोशिश है नितीश कुमार भी यहां पर रहा है राज निती कर रहे हैं ममता बनल जी देखिए कभी नैशनल अपना अपना इंबिशन दिखाने की कोशिश नहीं करती है पार्टी के चोटी बड़े नेता क्या बोलते हो एक अलग चीज है लेकिन उनकी पूरी कोशिश होत कि नितीश कुमार को भी एहसास हो गया नितीश कुमार के लिए समस्क्राइब बनलब सिर्फ इसा नहीं है कि इंडिया लाइंस में काम नहीं हो रहा था देखिए आर्जेदी के साथ काम करने का होता है जाँ चाहिए या इशारा कर रहे हैं कि भरस्टाचार हो रहा था जो भी भाग में मंतरी थे वो सब थे रहस्ट अचार हो रहा था दूसरी बात है पेजस्वी आदो को मुख्यमंत्री बनाओ यह दबाओ हमेशा नितीश कुमार के सर पर रहे साइद को भी बयान देता था था उसके बाद यह था कि नितीश कुमार को कभी इंडिया गटबंधन में के लिए लालू ने प्रजेक्ट नहीं किया प्रधान मंतरी उमीद्वार के लिए लालू ने कभी उनको नाम प्रसावित तक नहीं किया तो उन्हें कुछ मिल नहीं रहा था इंडिया गटबंधन में आश्यतोश मक्सद से गय लगा हुआ कि मैं हिंदी पट्टी का एक बढ़ा नेता हूं कि राजवीति का अनुभव है के अंधर में मंतरी रहा हूं 18-19 साल उस बिहाद में राजवीति कर रहा हूं मुख्यमंतरी नहीं तो मुझे तरजी दी लेकिन वैशी तरजी लालू ने उनको नहीं दी है कभी कटबंधन की मीटिंग में लालू नाम कभी किसी मंच को प्रपोज नहीं किया कि इनको पीएम बना दो या इनको बना दो और उपर से फिर जेडियू के भी शांसर जो है उनका भी प्रेशर था उनको भी लग रहा था कि आर्जेटी के साथ चुनाव लरेंगे तो हार सकते हैं बीजेपी के साथ पुरा पुराने फॉर उसी विकेट पे लेकर आ भी रही है जाहिर सी बात है और सब जो है इस वक्त अपना कुन्बा बचाने में लगे हुए है अपना कम से कम हम अपने राज से अप्रसंगीत नहीं हो जाए यह सबसे बड़ी चुनाथी है शेत्रे दलो के लिए ठीक है चलते चलते चलती आफिस सतेंद्र को अभी तो बोलने दो है हां आशिश आपत्ती तो रही है इस कार्ण की खुबसूरती है यह चुनाव आज तक पर यह अगर शुरू हुआ है तो कुछ थोड़ा था मतलब बहुत वह ना सोचे कि हां पालिटिकल तो हम बात कर रहें लेकिन थोड़ा एंटर्टें का शिकार नहीं होना चाहते है चलिए यह मुझे बताए कि अगर कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी में डिसाइड किया है कि हम अलग-अलग लड़ेंगे तो आखिर इसके पिछे की वज़या क्या हो मतलब आम आदमी पार्टी को लगता है कि वह जादा सीटे लेकर आएं और आदमी पार्टी को यह लग रहा है कि उनकी सर्कार है सत्ता में और भारतिये जंता पार्टी और अकाली दलका गठ बंदन अभी सिरह चड़ लहीं रहा है इस मोके का वो फायदा उठाना चाहते हैं आम आद्मी पार्टी और शायद जो हमारा मूड ओफ नेशन अभी आया था उसमें जो हमने एक तरीके से इंडिकेशन दिया था जो हमारा रुजान था उसमें यही बताया गया था कि 5-5 सीटे कॉंग्रेस और आम आद्मी पार्टी जीत रही है तो आम आद्मी पार्टी को शायद यह लग रहा है कि हम यहां से पंजाब से ज्यादा सीटे निकाल सकते हैं दिल्ली में बिना कॉंगरेस के हम चल नहीं सकते हैं तो यह एक मैथमेटिक्स गणित के हिसाब से अपनी रंडीती तैयार की है चंडिगड पंजाब और कॉंग्रेस लड़कर चुनाब मिलकर लड़ती तो यह दोनों पिछले चुनाब जीत सकते थे क्योंकि अंक गणित यही कहता है भारत्य जनता पार्टी ने सिर्फ आम आदमी पार्टी और जो कॉंग्रेस का केंडिगेट दोनों थे वोटों का जो प्रतिशत था उसका बहुत बड़ा फायदा उठाया है आशुतुर बहुत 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 शुक्रिया सतेंद्र इस सब पूरी खबर पर दर्शगों को जानकारी पहुचाने के लिए पंजाब से पंजाब और हर्याना दोनों तरब से चंडिगर से आप जुड़े हुए हैं और आशी श्रिवा और इसके पुर्व में पंकत जायन हमारे सायोगी दिली से जुड़े हुए थे हमारे सभी सायोगियों का बहुत बहुत धन्यवाद और सबसे ज्यादा धन्यवाद आप सभी दर्शगों का जो इस कारिक्रम का हिस्सा बने ये पहला एपिसोड है इस चुनावाज तक पर हम अगला हिस्सों से हमारे सभी सायोगी जो आप तक का ये पूरी जानकारी पहुंचा रहे थे अब ये कालकरम हमेशा आपके बीच हम रखेंगे दूसरा संस्क्रान लेकर होंगे हाजिर आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए मुझे आशित प्रवेदी को दीजिये जाज़त और जुड़े नहीं देखते रहे हमेशा की तरफ सिर्फ आज तक नमस्कार